नवापारा Rajim नगर के त्रिवेणी संगम के पानी इन दिनों काफ़ी प्रदूषित हो गया है, जो कि अब आसमान के लायक भी नहीं रह गया है। चारों ओर जलकुंभी एवं अनावश्यक पेड़ पौधे नदी में उग आए हैं। लोग नदी में स्नान व अस्थि विसर्जन के लिए जब उतरते हैं तो उनका पैर दलदल में फंस जाता है। यही नहीं, पानी अत्यधिक प्रदूषित होने के कारण लोगों में संक्रमण फैलने से इनकार नहीं किया जा सकता। त्रिवेणी संगम में सफाई की सख्त जरूरत है। वैसे भी अभी बरसात का समय भी है, संभवतः एनीकेट के समस्त गेट खोल दिया जाए तो नदी उग आए सभी पेड़ पौधे और दलदल बाढ़ के पानी के बहाव से बह जाएंगे। उल्लेखनीय है कि नदी क्षेत्र में पूरे राज्य भर से श्रद्धालु और आम लोग आते हैं, वहीं पूजा अर्चना से लेकर अस्थियां तक विसर्जित करते हैं। इस क्षेत्र को इलाहाबाद के समतुल्य माना गया है। क्षेत्र में प्रदूषण से शासन प्रशासन की छवि धूमिल हो रही है। उल्लेखनीय है कि बाढ़ आने के बाद भी एनीकेट का गेट नहीं खोला जाता है, जिसके चलते ऊपर का पानी तो बह ही जाता है, लेकिन दलदल व पेड़ पौधे वहीं रह जाते हैं। इस बारे में जब हमने CMO नगर पालिका परिषद गोबरा नयापारा से जब इस बारे में बात की तो उन्होंने कहा कि आपने हमें जानकारी दी है, हम स्पॉट पर जाकर देखते हैं, बाकी वहां पर सफाई करवाते हैं।